असलाम लेकम आज में आपको हलीम बनाने का तरीका बताऊंगे हलीम बनाने के लिए मैं ले रही हूँ शान का शाही हलीम मिक्स रप्य में दो पैकट होते हैं एक दालों का और दूसरा पैकट मसाले का पैकट के दालों के इलावा मैं इसमें डालूंगी आदा कब चनू की दाल आदा कब मसूल की दाल आदा कब चावनों का और पॉन्ट फील का गुश्ट दरम्याने सा इसके प्यास प्यास को आप काटने बन पंद्रा लसन के जवे अले जो हम लेंगे वो है नमक हाफटी स्पूम लाल मिरच पी सीवई हाफटी स्पूम और शान मसाला उससे पहले शान शाई हली मिक्स की दालों वाला पैकट को एक पतीली में डाल लेंगे और इसके इलावा हम दालों में चनों की दाल, मसूर की दाल और चावनों को डाल कर पांच-छे घंटे के लिए बगो कर रख देंगे पांच-छे घंटे के बाद डालों को उबालने के लिए रख दें जब डाले उबलने लग जाएं तो उसमें आप शान शाही मसाला का आदा पैकट डाल दी और तब तक डालों को पकाएं जब तक डाले अच्छी तरह गल ना जाएं जब डाले गल जाएं तो उसको अच्छी तरह बीट कर लें जब देंगार फेंगा है दूसरी तरफ प्रेशन में वील का गोश्ट को डाल ली फिर उसमें प्यास लसन नमक लाल मिलच भी सी हुई और तीन कब पानी के डाल कर वोश्ट को पांच मिनट के लिए पकाएं प्रेशन में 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 प् बंद कर देंगे दस मिनट के बाद हम परैशर को खोल देंगे अब देखें गोश्ट अच्छी तरह गल गया है इसमें हम ओयल डाल कर गोश्ट को अच्छी तरह भून कर बीट कर लेंगे कर दो कर दो कर दो झाल झाल बीट करने के बाद हम गोश्ट को दाल में डाल कर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हम गोश्ट कर अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम गोश्ट कर लेंगे हम हलीम को तरका लगाएंगे एक फ्रे पैन में थोरा सा कोईल और प्यास को डाल कर प्यास को ब्राउन कर लेंगे जब प्यास ब्राउन होता है तो उसको हलीम में डाल दें अब हलीम तियार है अल्ला हफिस कर दो कर दो झाल कर दो कर दो तो में लेग कर दो कर दो कर दो नोग खार बद्द कर दो दो फिस्टाइब कर दो चुटिए विलिगल